अवाजे कौन टीवी दे समू दर्शकांदा मैं ग्यानि गुरुजीत सिंग प्रोग्राम अखर का पियोदे विच स्वागत कर दें सारे यां संगतानों गुर्फते परवान होवे वाहि गुरुजी का खाल सा वाहि गुरुजी की फते अवाजे कौन टीवी दे बलू जिते सिखी दे परचार वास्ते वकष तरांदे उपरा ले कीते जांदे ने समागमानों परसारन किता जांदे पाठ सर्बन करवाए जांदे ने उथे संगतां दे बास्ते प्रोग्राम अक्र का पेयो शुरू किता गया जी दे विच गुर्बानी दे ते होर लोक पाशा दे जेडे शब्दां दे पेद ने ओ संगतां दे अके रखे जाने पड़ाईदा जमान ने बड़े सादम ने मनुख पड़ेया लिखे आ और उन्हों लगदा है कि उन्हों पता है पर जेओदे ते सवाल कीता जाए फिर उन्हों सही तौरते जवाब देन तो असमराथ दखाई पेंदा है जमें जड़े सिख ने ओ तार्मक जगत दे बिच सब तो ज़्यादा जो शब्द वर्त दे ने ओ ए गुरू गरंथ साब कोकि गाली गुरू गरंथ साब गुरू ने उत्थो शिरू हों दी है इस करके गरंथ एस तरह दिनान लिखिया जन्द है पर हुण गरंथ दे जे कोई अर्थ समझना चाहे या इदिती सवाल कर दे भी सामने वाड़ा भी गरंथ दे की अर्थ ने उन्हों पताते है गुरू गरंथ साब है भी मैं मत्ता टेक दें गरंथ नो पर गरंथ उन्हों गरंथ ही क्यों कहें देने एदा उदे कोड़ी कोई भी जवाब नहीं होवेगा इदा जेड़ा शबद दा जेड़ा अर्थ है उए गग्रणा ये ग्यान दा ग्यान अंदर सथित उदे उपर टिपी भी है जिडार आ रहा है वो छोटा है स्थित वो था उसनों ग्रंथ केंदे ने जीदे विच ग्यान स्थित है जीदे विच ग्यान टिक्या होए जीदे विच ग्यान मौजूद है वी तू उस दे अगेड चुक रहे हैं मथा टेकरे है जिते ग्यान स्थेत है फिर शब्द कुरान उन ग्यान बढ़ियां थामादे गुरुगरंट साथ ग्यान दे अर्थ ग्यान अंदर स्थेत फिर कुरान जिड़े मुसलमान ने उ कहने ने भी कुरान है तार्मक पुस्तक है उना दी हुन जो सामने वड़ा भी पुछे यहां कदी आवदे मंदे विची ये सवाल पैदा हो जाए भी कुरान देखी अर्थ ने मनुख कहेगा तार्मक पुस्तक है पर यह जिड़ा यहां जिसतरा दिन आड़ असी अर्थ कर दिने हैं यह जिड़े अर्थ ने पी पूर्ण तार्थे सई अर्थ नहीं ने यहां इस तरह दे नड़ कहलो भी शब्दा नो पूर्ण तरह दे नड़ खोलेया होया नहीं है अगर उन गुर्बानी दे विच भी कुरान दा जिकर है मेहर मसीद सिद्क मुसल्ला हक हलाल कुरान इसलाम भी कुरान दा जिकर कर दे फिर कुरान दा अर्थ बन दा ए एक दा फुर्मान शब्दा दे दार दे वी ओ किताब जीदे विच अल्ला दा फुर्मान ओ दर्ज है एक दा फुर्मान आज एड़ा कक्का है, ओ एकद है, फुर्मान, अंकड, सारा कुझ, ए एकदे फुर्मान दा संखेप है, एदे तो बन दा है कुरान इस तरह दे नाल, जिनने भी शब्द ने, उना दे अर्थ इस तरह दे नाल बन देने, मनुख पढ़ते लेंद है, उनुँ पढ़ाया जान दे, सब बहुत ग्यान उनुँ एकद्तर है, पर उदे जड़े समझन दा तरीक है, या उनुदे, ओ शब्दा दे राही, इतनी तौर होते परगट नहीं हुंदा, जिवें गुरु तेग बादर साव जीदा सलोक है, कंठ है सारे आनो, बाल, जवानी और बिर्द फुन, तीन अवस्था जान, सरीर्दियां अवस्थामा दे नर सबंदत है, वी सरीर्दियां तेनी अवस्थामा ने बचपन है, बाल, जवानी ते बुडेपा, हुन मनों को खोद भी गुजर दे विच्दी, बचपन दे विच्दी लंगद है, जवानी दे विच्दी लंगद है, बुडेपे दे विच्दी लंगद है, देखदा भी है, बज़ुर्ग, बुच्चे देखदा भी है, पर जेओ दे ते कोई सवाल कर दे बच्चा की है, जुआनी की है, तिबुडेपा की है, उन्हों पताते हैं, लंग्याते हैं, पर उन्हें शवदान हुई पड़े हैं, बुजया होया नहीं है, या इन्ज कहिए भी उन्हों शवदान दे थल्ले नहीं उत्रे हैं, गहराई दे विच नहीं उत्रे हैं, सलोक है बाल जुआनी और विर्द फॉन बाल की है बाल दे अर्थने बारां साल जित उसी बाल कहने हो तब बारां साल तक की कहने हो नूँ और एक कोई इस तरह देनाड नहीं है भी मैं खुद कह रहे हूं मां या अपने कोड़ों ही कह दे हूं मैं भी बाल बारां साल ए बकैदा गुर्बानी देविच दर्ज है बारहें बर्स बालपन भी थे बारां साल ते आके जेड़ा बालपन है वो पूरन तौरते खत्म हो जाने कई बच्चेयां देविच दस साल ते खत्म हो जाने दस बाल तन पर पूर्ण तो औरते वद तो वद जे ओ जावे ते 12 साल ते बाल दे अर्थने 12 साल हुन जवानी भी ये बाल जवानी हुन जवानी पता ते है भी ये जवान केस काड़े हुन दे ने पर शब्दा दे अर्थे जवानी नो तुसी बियान करो जवानी दे अर्थने जोर आन भी ओ समा जो दो शरीर दे विच जोर आया है जद हुन ऐसा बच्चा जद जम दे बड़ा कमजोर हुन दे बारां साल गुजर दे ने फिर बारां साल तो बाद ओदे अंदर जोर आना शुरू हुन दे और तार्मक गरंद केंदे ने वी चारी साल तक ओदे बिच जोर आना रह दे चारी साल ते सरीर पूरा हो जान दै फिर जोर समे ने ले आन दै और समा जोर कड़दा भी है ले भी जान दै समे दे नाड समे दे नाड फिर जोर निकल भी जान दै जो अनी दे अर्थ जोबन दा भी यही है चाहे जोबन कहो तुसी जो बन दे भी अर्थ ने जोर बने आ ओ समा जदो जोर बने है ताकत बनी है बल बने है सरीर दा ओ पिरियड जदो बड़ा जोर है बचपन बारा साल तक जोर आये पकेने बंदा जवान हो गये, पोत जवान हो गये, मनुक जवान हो गये ठीक है कादबाद के है पर मेन ओए दे विच जोर आ गए है फिर जवानी तो बाद बुटेपा या बुटा बुटा यह है हुण केस चिटे हो गए नहीं रांग पर जिड़ा रांग भी बदल गए है चाल भी बदल गए है पर मेन जो ओदे विच है ओई है भी बाल कड़ा भी बाल कड़े है जवान है जीदे विच बाल पाया है तो बुटेपा जीदे विच विच बाल कड़ ले है भी जोर कड़ ले है बाबा फरीद सलोक ने बुड़ा हुआ शेख फरीद कंबन लगी दे है भी जदो मेरे बाल आया सी ते इना ताकत सी भी बंदे डर दे सी दुझे कंबन भी लग जान दे सी भी बड़ा जोराला बंदा है थी होन मेरे विचो बाल कड ले है समय ने उन्हें पाया सी उन्हें कड ले है कंबन लगी दे है होन जेडा मेरा दे है वो कंबन लग पई है हिल्लन लग पईए जे सो वरेया जीवना पीतन हो सीखे ए जडे शाबद ने बाल, जुआनी, बुटेपा बुटेपेदा भी यही है गुरुते एक बादर सहीव बिर्द ओ सारे बबे नाली ने बाल रेकत भी बाल रेकत हो गया है बाल तो बेना खाली हो गया है बिर्द बुटेपा बाल कड़ेआ पे है विजीदा बाल कड़ेआ पे है इस वास्ते जैसे जैसे सरीर दे विचो बाल निकल दा है मनुख कई वार लंबा समा अपना ओ सेहजा दे उपरी बतीत कर दे नवेका सेहजासनी मूल ना जाने आप बल आप बल दे अर्थ ने आपना बल ओ पोल के भी आपना बल नहीं जानदा कमजोर हो जानदे ए जड़े शब्दने मनुख सुनदाते है उनुँ पताते है पर अक्रादे अधारते ओ दे जड़े अर्थने ओ मनुख दसनतों समझन तो बड़ा असमरत हुनदा हुन एक जड़ा शब्द है गुर्मत दा उलाहनो ये शब्द है गुरु अर्जन देवजी दा ये लिखे है उलाहनो में काहू न दियो मन मेट तो हारो की 988 आंगते है संगतानों कंठ है जड़्द गुरु अर्जन देवजी दा शिहीदी दिवसोंद है एस्तरां दे शब्द मनुख रागी संग गाइन कर देने मनुख पढद है भी मैं उलांबा नहीं देता उलाहनो में काहू न दियो मन मीट तो हारो कीयो हे परमादमा जो तो कीता है मैं उन्हों मिठा करके मन दे मैं कोई उलांबा नहीं देंदा पर हून मनुख अगर स्टीक चुक के परफेसर साव सेंग दा लगदाते है मैं नू समझ आ गया है पर सामने वड़ा कहे भी उलाहनों देकी अर्थ ने मनुख कहेगा भी स्टीक देखो क्योंकि समझन दा सौखा तरीका एही है स्टीक दे विचने उपा लंब इस तरहां दे अर्थ मिल जान दे उपा लंब या उलांबा बसे अर्थ ने लगदाते है भी उनों खोले है पर इते फेरो ही गलब बन जान दे अभी उलांबा की है और पाई कान सिंग नभा उना दे महान कोश दे विच भी यही है पर अर्थां दे बावजूद भी सवाल वैसे दा वैसे नहीं के गल्त ने पर सवाल फेर बनिया रहें दा उते दा उते पी उलांबा की चीज है मनुख दिन दा बड़े बार जिंदगी दे विच गुरू साब ते प्रमात्मा नूं कह रहे ने पी मैं ते नों कोई उलांबा नहीं देता जो तो कीता मैं मिठा करके मन्या बड़े बार मनुख लंबा दिन दे उलांबे दे अर्थ ने उल्टा लाव उडा नूं अंकड उल्टे दे लल्ले नू कनना लाव दे उल्टा लाव लाव दे उल्ट की ए हाहा है गय हानी दा हानी कनो मैं ते सुचया सी समझया सी जानदास मन्या सी भी मैं कुछ कर रहे हैं मैंनू लाब होवेगा मैं फलाने नू तो मैं कोई सुखदी आसा रखदा सी पर उन्हे ते नुकसान कर देता है बग उल्टा मेरा फिर मौनुक जो परगट कर दा है उन्हों केंदेने उलाहनो उल्टा लाब भी फाइदे दे उल्ट लाब नहीं होया हानी हो गई है और उवी बौती हो गई है कनो ए उलाहनों दे अर्थने जो बिलकुल कले कले अखरनों ए इन्ने अखरांदा जोड बन के आक अल्ला शब्द बने है और इस्तरांदे अर्थ किसे भी स्टीक दे विच तुसी पाइकान सिंग नाबा दा महानकोश देखो परफेसर साब सिंग दा गुर्बानी पाठ दरपन देखो तां भी तो आनू इस्तरांदे अर्थ नहीं मिलने फिर एक शब्द है उजागर जमिन दी उलाहनों है उजागर ये शब्द है ये भी मनुक नून लगद है भी मैं वाकफ है दे तो हर के नाम कबीर उजागर गुर्बानी देविच ये है 487 यांग देविच उजागर इदे अर्थ जो परफेसर साब सिंग कर देने परसेद उगगा पर मनुक सवाल कर सकते है भी ऐसी परसेद ठीक है उन्हों समझा आते ही दिता है पर फिर भी उजागर दी व्याख्या नहीं है चाहे तुसी एदे एक बराबर परसेद लिख देओ भी फिर हो सकते है कोई ऐसी तरक बुद्धी अड़ा भी आजे ओ परसेद क्यों नहीं लिखे उजागर ही क्यों लिखे है गिर जागर दे तुसी अर्था दस्तु की है उजागर दे अर्थने उसनू इसनू एजिडा मनुक उजागर है कबीर जी उजागर ने उसनू जानदा97 जज्जा जानन दा, जज्जी नुग जान दा, गगा है जगत दा, जगत, सारा, ए एनेश चार शब्दां दे, जोड़ दा, संखेप दा, ए शब्द बन दे, उजागर ठीक है तुसी परसेद भी कह दे होगे, तो उनुँ पता भी है भी है बंदे नुँ ये बंदा बहुत परगट है लोग कांदे विच उग है, ओ शब्द उदे नेडे टुक देने, उनुँ समझावी दिन देने दूसरे हनो, पर फेर भी पूर्ण तौरते व्याखिया करनी भ शब्द ने ए संखेप शैली देने, ताँ जाकर के ए शब्द बंदेने, उजागर जिमीदी उलाहनों, उलांबा बंड उल्टा लाव हानीकनों, उजागर इस तरह दे नल बंदा ए, ए जड़े शब्द ने, इस तरह दे नाल, ए संखेप शैली है जगत दी शैली है, संखेप, होने के शब्द है, कंगा पांज ककारां दे विचो एक है देखद है मनुख, और सिख ते खास करके केसा तारीने ते वर्त देने रोज, बाकी भी दूसरे मत दे भी वर्त देने कंगा, पांज कका, पांज कक्यां दे विचिक ककार है सामने यह ओदे, बिलकुल उन्हों पता है किमे वर्त ने, कैसा कंगे दा कार है पर जहुने इस शब्द दी व्याख्या करनी बवे, विए कंगे नूं कंगा ही क्यां हो कहन देने तै शब्द है, विए ओ वस्तू है केस लंगा, जो केसां दे विचिदी लंग दी है केस लंगा, ए दो शब्दां दा जोड एक कंगा, कका केस दे, ते ए दो शब्द इस तरह दे नाल, दूना नूं जोड केस लंगा तो बढ़े यां कंगा विए कंग है, फिर एक ककार दूसरा विए कशैरा कशैरा पैन देने मनुक, सिख पैन देने, पाई गुर्दास जिड़े दूसरे ने, सील जात दी, काच पहर पकड़े ओ हत्यारा दसमें पाथशा दे अनिन सिख पाई नांदलाल जी, पंज कक्यांदा जिकर कर देने निशानिये सिख ही, पंज हर्फ अस्त काफ, हरगिज ना बाश्यद इन पंज माफ, कड़ा कच कार दो कंगे बिना, बिना हेच केस अस्त जुमले निशांदा, कड़ा कच, ओ कछैरे दा, संखेप कच, ओ कर देने, विएदे, फार्सी दे विच, हर्फ केंदेने, विच हर्फ अकरान, उकेंदेने वी बारी तौरते सिखी दी जड़ी निशानी है, ओ पंज कके ने, उदे विच केस, कंगा, कड़ा, कशैरा दे कर पान, उना पंजान दे विच एक कशैरा, पैन देने मनुक, नेंग सेंग पैन देने, थोड़ा जा लंबा पैन देने, मत करने हो, मनुका ने पाया हूं दे, पर इनु कशैरा ही क्यों केंदेने, उते फिर पता चल दे भी लाक, देड़ा कक्का है गया ओ लाक दा, शादन, चच्चा है गया शादन दा, लाक शादन पैरा, पैरेया, वी ओस कपडे नु कशैरा केंदे ने, जिड़ा आपने लाक नु चादन दे वास दे, शादन केंदे ने, टकन दे वास दे, टकन दे वास दे, पैने आ जाए, उनु कशैरा केंदे ने, फिर तुसी देखिया होना है लंगोट, उन कशैरा भी है, लंगोट, विजेडे, सादू ने, उनु सादू आ दिया, दस पंत सन्यासियां देने, बारा जोगियां देने, बड़े पंत ने, उन उदासीन सादू ने, उन लंगोट पैन देने, उन कशैरा कशैरी अर्थ है भी, सारे लक्नों, उन्हों आपां टक्ने, पर लंगोट दे अर्थ, उन लंगोट पैन देने, लंगोट दे अर्थ ए नहीं ने, लंगोट दे अर्थ ने, लेंग ओट, लेंग, ओट, लंगोट, लेंग को ओट, वी केवल, जो पोर्षदा जनन इंदर है, लेंग है, उन्हों ही टक्ने, और जी देना उन्हों टक्ने जाए, लेंग ओट, उन्हों कहन देने, लंगोट, इस करके कहन देने, इस करके उदा नाम पे है, लंगोट, वी भी पैन देने मनुक, जिमें साढ़े वीचे के शैर है, वी कहन देने भी लेंगोट करनी है, लंगोट है, फिर गुर्बानी दे जड़े शब्द ने एक सिखान दी बड़ी पड़ी जानवाली साथी बानी है सुख्वनी साथ और उदी वी कई पंग्तियां ऐसियां ने जो सारे मनुखानों कंठी है क्योंकि बड़े गुर्से खुदा नेम तो बाद पाठ कर देने बड़ी सरल बानी है कंठ है पंग्तियां उदे विच गुरु अरजन देव जी दी बानी है दो सो बाठ अंग तो शुरू हुं दिए चोवी अस्टपदियां ने एक अस्टपदिदियां पंग्तियां ने प्रभ की उस्तत करो संत मीथ इस तरह देना उस्तत करो संत मीथ ए मेरे मितर, ए संत जन, परमात्मा दी उस्तत कर सावदान, एक आगरचीत, एक आगरचीत, भी सावदान नहीं दे नलकर. ए बचपन तो इ मनुक सुन दा है, विसावदान हो जो, बड़ी जगा ते के आजन दे कोई अफसर आ रहे है, टीचर आ रहे है, सावदान हो जो, गुरु अरजन देव जी कहें देने तू परमात्मा दी उस्तत कर रहे हैं, सावदान नहीं देना, और अक्सर तुसी सडकां त कटी दुर कटना कटी विसावदान नी बहुत जरूरी है विये किदरे हाट जाए ते दुर कटना काट जांदी है सडकां दे उपर सरकाराने बोर्ड लाए ने बहुत सुन दे मनुखेस सावदान न और बकैदा जेडे बंदे पीटी कर दे ने स्कूलान दे बिच उथे है सावदान विश्राम बकैदाओ सरीर दे अंगानों हलाँ दे ने पर इनना जानन दे बावजूद भी जरूरी नहीं है कि ए मनुख सावदानी दे बारे जानदा हो बरतन दी कोशिश कर दे सावदानी नू पर कोई एदे अर्थ पुछे विशावदानी दे की अर्थ ने उदे अर्थ ने सारा सारा ससे नू करना सारा एजड़ा वावय दे अर्थ ने विच वावा विच तदे नू करना दे अर्थ ने त्यान वी सारा त्यान जो तू कर रहे हैं उदे विच्ची तेरा सारा त्यान होए उकेंदने प्रब की उस्तत करो संत मीद परमातमा दी उस्तत कर सिफ्तो सला कर पर तिजदो तू कर्ण बेठें ता सारा तेरा जड़ा तियान है ओधी उस्तत दे वेची होगे पूर्ण तौर दे उस्तत दे मनुख कर दे ने पाठ मनुख कर दे पर सारे त्यान दे नड़ करना भी त्यान किसे होरपा से ना गया होगे उनुख केंदे ने सावदान जिवेंदी पढ़नों ते नमाजों भी पढ़ रहा थी सुल्तान पुर दे विच काजी पढ़ रहा है सुल्तान पढ़ रहा है पर त्यान किसे दा काबल दे विच, किसे दा कर दे विच सुई हुई, कोडी दे विच, विशेरे दे विच से, भी पूरी सावदानी दे नड नहीं पड़ रहे है सारा विच त्यान, तेरा सारा त्यान, टोटल कंसेंट्रेशन, तेरी पाठ दे विच्ची होए इस वास्ते बड़ी एकागरता देगा लड़ीवार सरूप महराज ने लिखवाई उदे विच खासियत है हुनते पादशेद कर लेने 1979 बाद जिड़े सरूप बेश्तर गुर्दवारा साफ दे विच परकाशत ने उप पादशेद ने लड़ी बार बीड़ा में उदे खासियत है योदे ते तुसी पाठ करो थोड़ा त्यान कुदरती नहीं जावेगा फिर बंदे दी समरत्था बन जान दी उनों पता चल जान दे वित्यान नहीं लेके जाना ओ बड़ा लाबदाएक है हुण दरबार साथ हो सुरूप परकाश है जेमेंदी मुतीबा गुर्दवारा साथ परकाश है दोखनवारन गुर्दवारा साथ लड़ी बार सुरूप परकाशत है पर पिंडान दे गुर्दवारयां दे विच आम करान दे विच पाठ करन लगया जेड़े सुरूप परक यह नहीं ते लड़ी वारसी इसवास्त महाराज के ने तु फिर भी Teeri classical महराज ने यतन कीता sitzen हुलाइक की लिकित विचिती रे कि पीत्य थीड़ाइश्चर विच अंप शारा भी थी Прissase सारा श्राइश है ओ एक तो ही हो रहे है एक नों अगे रखना एक मेरे तो पहला भी है मैं नहीं हूं वांगा फेर भी होवेगा एक आगर भी एक की है जीदे तो जन्म हो रहे है मर्न हो प्रभ की उस्तत करो संत मीत तू कोई संसारिक कामदे विच भी सफलता चाओन है तेरा त्यान उदे विच होवे ताई तेनू सफलता मिलेगा तू परमार्थ दे कामदे विच सफलता चाओन है तेरा सारा त्यान उदे विच होवे ताँ जा करके तेनू सफलता मिलेगा यह सावदान ते एकागर दे अर्थ यह थी एस प्रोग्राम दी अखर का पे वो प्रोग्राम दी एस एपिसोड दी समापती है उमीद है भी तो आनू चो शब्दान दे बिल्कुल गुर्मत दे अनसार चो अर्थ कीते ने ओ सुनके तो आड़े मांदे विच विसमाद शब्दी गहराई चुतरन दे नाड़ पैदा होवेगा हलका पन पैदा होवेगा ते रस ओ तो आड़े अंदर बढ़ेगा इतनिया कबेंतियां दे नाड़ इस प्रोग्राम दी समापती है अगों हर हफ़ते अखर का पैओ प्रोग्राम लेके तो आड़े की हाजर हो मांगे वाहे गुरू जी का खाल सा वाहे गुरू जी की वते